नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अंजना, आपकी pediatrician, और आज हम बात करने वाले हैं ओरल थ्रश या candidiasis या बच्चों के मुंह में छालों के बारे में, जो तीन महीने से छोटे बच्चों को सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है। वैसे बड़े बच्चों में ये और भी जगहों पर देखा जा सकता है, लेकिन स्पेशली जब हम तीन महीने से छोटे बच्चों के मुंह में छालों की बात करते हैं तो candidiasis का नाम सबसे पहले आता है। देखिए, आप देख सकते हैं कि ये वाइट पैचेस के रूप में हमको दिखता है और इसमें बच्चा बहुत इरिटेबल हो जाता है, वो ठीक से दूध नहीं पीता है, चिड़चिड़ाता रहता है और जब आप इन वाइट पैचेस को हटाने की कोशिश करते हैं तो ब्लीडिंग होने लगती है। और आइए अब हम बात करते हैं इसके treatment के बारे में। चूँकि ये फंगस है, कैंडिडा इन्फेक्शन है, इसलिए इसमें लोकल एंटी फंगल दिया जाता है, जैसे क्लिनोरस जेल जिसमें टैनिक एसिड, क्लोट्रिमाजोल और सेट्रीमाइड जेल होता है, और ये दिन में दो या तीन बार लगाने से ये फंगस जो है वो इरेडिकेट हो जाती है। लेकिन ये लगाने के पहले आपको ये ध्यान रखना है कि आप दूध पहले पिला दें और उसके बाद ही इसको अप्लाई करें। दूध पिलाने के पहले इसको अप्लाई नहीं करना। अगर लोकल एंटी फंगल काम नहीं कर रही है तो हमको ओरल एंटी फंगल उसको देना पड़ेगा तीन मिलीग्राम पर किलोग्राम पर डे के हिसाब से। वंस ए डे डोजिंग में फ्लूकोनाजोल टैबलेट्स हम बच्चों को देते हैं तीन दिन तक। वो बच्चे जिनका oral thrush दवाइयों से ठीक नहीं होता, मतलब लगाने की दवाइयों से ठीक नहीं होता, तो उसको ओरल एंटी फंगल दिया जाता है ताकि वो पूरा जड़ से इरेडिकेट हो जाए। लेकिन इसमें रिकरेंस की संभावना भी बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि बच्चों का इम्यून सिस्टम वीक होता है, इसलिए वो रिकरेंट फंगल इन्फेक्शंस उनको अपने चपेट में लेते हैं। बच्चों की गट इम्यूनिटी ठीक रहे इसके लिए लैक्टिक एसिड बेसिलस टैबलेट्स या सैशे बाज़ार में मिलते हैं और इनका भी ओरल candidiasis में बहुत अच्छा रोल है। इसलिए लैक्टिक एसिड बेसिलस या स्पोरोलैक या फिर नियोलैक फोर्ट या फिर वाइजिलैक डी टी, ये सब हम बच्चों को प्रिस्क्राइब करते हैं ओरल थ्रश के treatment में। और स्टडीज़ भी ये बताती हैं कि बच्चों की जो गट इम्यूनिटी होती है उसको बेटर करने के लिए प्रोबायोटिक्स का बहुत अच्छा रोल है। अब मैं आपको बताती हूँ कि तीन दिन के treatment के बाद जब हमने बच्चे को दोबारा फॉलोअप में बुलाया तो उसका जो थ्रश था वो अच्छे से ठीक हो गया था और बच्चा जो है वो बिल्कुल ठीक हो गया था। So that's all for now, thank you guys.